17 जून से मित्रों नवग्रह मंडल में बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है, यानी कि शनि वक्री होने जा रहे हैं और 17 जून से लेकर और 4 नवंबर तक शनिदेव वक्री रहेंगे। जय माता दी, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astro aaj में। मित्रों, इस कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे मेष राशि पे शनि वक्री का क्या प्रभाव रहेगा, इसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले शनि के आवाहन का, शनिदेव का आवाहन कर लेते हैं, उसके बाद इस कार्यक्रम की शुरुआत कर लेते हैं। ओम नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनिश्चरम। यानी कि शनिदेव 17 जून से वक्री हो रहे हैं, आपकी राशि यानी मेष से लाभ भाव में जा रहे हैं और पाराशरी नियमों के अनुसार पाराशर का सूत्र बोलता है लाभे स्थाने शनि वक्रा संतान विद्या धन वृद्धि दायका, यानी कि लाभ स्थान में जब भी शनि वक्री होंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं ये लाभ स्थान में आपके शनि वक्री हैं, तो कहीं ना कहीं संतान की वृद्धि होगी, विद्यार्थियों के लिए बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, साथ ही साथ धन में वृद्धि होगी। चलिए इसके बारे में डिटेल में चर्चा कर लेते हैं। जब भी शनि लाभ भाव में बैठेंगे तो लाभ भाव में शनि वैसे भी आपके बैठे हुए हैं और ये वक्री होंगे, तो लाभ स्थान में क्रूर ग्रह जितना ज़्यादा वक्री होगा, जितना ज़्यादा क्रूर होगा, उतना ज़्यादा बेस्ट उत्तम फल देगा, ऋषियों ने कहा है। यानी 140 दिन मेष राशि का देखा जाए तो उनको धन में वृद्धि, पद में वृद्धि मिलेगी, साथ ही साथ भाई बहनों से रिलेशन बहुत अच्छा हो जाएगा, साथ ही साथ विदेशी इनकम भी प्राप्त होगी क्योंकि लाभ भाव में ये बैठे हैं और यहाँ से लाभ देखा जाता है। अचानक कोई बड़ी डील, एक्स्ट्रा इनकम के आपके योग बनेंगे क्योंकि लाभ भाव में शनि बैठे हैं। साथ ही साथ देखें तो शनि की जो तीसरी जो दृष्टि है वो आपके लगन भाव में बैठी है, यानी कि आपकी राशि पे उसकी तीसरी दृष्टि है। तो शारीरिक रूप से मेष राशि वालों को कुछ ना कुछ पीड़ा 17 जून से और 4 नवंबर तक रहेगी। टांगों में दर्द की प्रॉब्लम, अर्थराइटिस की प्रॉब्लम रह सकती है, कमर में दर्द की समस्या रह सकती है या लोहे से इन्फेक्शन या लोहे से चोट लग सकती है। तो कुल मिला के शारीरिक रूप से ये जो दृष्टि है तीसरी, ये बहुत लाभ लाभकारी नहीं है। शनि की जो सातवीं दृष्टि है वो आपके पंचम भाव में आ रहा है, तो पंचम भाव में अगर आपके शनि के सातवीं दृष्टि आ रही है तो देखा जाए तो ये विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा है। जो भी मेष राशि वाले विद्यार्थी हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हैं उनका जून से लेकर और 4 नवंबर तक प्रतियोगिता परीक्षा में अच्छा रिजल्ट आएगा, अच्छा उनको विद्या में सफलता मिलेगी। और अगर आप मेष राशि वालों की बड़ी संतान है, 18 प्लस संतान है, तो कहीं ना कहीं करियर में उनकी भी ऊंचाई आएगी, करियर में भी ग्रोथ आएगी। खासकर ये जो शनि है पुत्री संतान के लिए बड़ा लाभकारक है। यदि आपकी पुत्रियां हैं तो उनका वो मेडल अवार्ड जीतेंगी। अगर छोटी पुत्री है तो किसी न किसी एक्टिविटी में उनको लाभ होगा, बड़ी है तो कहीं ना कहीं उनके अटके हुए काम बन जाएंगे। तो पुत्री के लिए ये स्थिति बहुत अच्छी है। शनि की जो दसम दृष्टि है वो अष्टम स्थान में बैठी है, यानी कि आपके पार्टनर का पद प्रमोशन के योग बनते हैं, क्योंकि पार्टनर क्या देखा जाए तो ये धन स्थान है, तो उनका धन में वृद्धि होगी, पद में वृद्धि होगी। साथ ही साथ आपके पार्टनर का, चाहे लव पार्टनर है चाहे आपका मैरिड पार्टनर है, तो उनका स्थान परिवर्तन का योग नजर आ रहा है। करियर में बड़ा पॉजिटिव परिवर्तन आएगा, या तो पार्टनर कोई नया व्यापार करेगा, नौकरी को छोड़ के व्यापार करेगा, या नई कहीं जगह पे ज्वाइनिंग करेगा, तो कुछ ना कुछ पार्टनर के लिए अच्छी ये दृष्टि है अष्टम भाव की। पार्टनर को वाहन का सुख प्राप्त होगा, क्योंकि पार्टनर का ये धन भाव है। तो कुल मिला के देखा जाए मेष राशि वालों के लिए ये जो शनि वक्री होने जा रहे हैं तो वरदान से कम नहीं है, बहुत कुछ लाभकारी रहेगा। शरीर पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो वृषभ राशि के लिए पाराशर का ज्योतिष नियम बोलता है, देखा जाए तो आपकी वृषभ राशि से शनि दसम स्थान में बैठे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो लिखा है कर्मे स्थाने शनि वक्रा धन कार्य वृद्धि दायका, यानी कि दसम स्थान में जब भी शनि वक्री होते हैं तो मोस्ट पावरफुल हो जाते हैं। ऐसे में धन और काम में वृद्धि होगी, यानी कि कुल मिला के वृषभ राशि के लिए लाभकारी रहेंगे। यानी 140 धन खूब धन पद लाभ के आपके योग बनते हैं और रुका हुआ काम आपका बन जाएगा। यानी कि आपके किए गए कार्य में वृषभ राशि को कोई सम्मान मिलेगा या कहीं ना कहीं ऑफिशियल वर्क में आपको कोई अवार्ड मिल सकता है, सामाजिक संस्था से अवार्ड मिल सकता है, या फिर आपका कहीं चयन हो सकता है। जो भी आप 17 जून से 4 नवंबर तक काम करेंगे उस काम में आपको सफलता दिख रही है। शनि की अगर देखें जाए तो तीसरी जो दृष्टि है वो आपके 12वें भाव में बैठी है, यानी कि देखा जाए तो 12वें भाव में बैठी है। तो ये जो खास दृष्टि है खास लोगों के लिए लाभकारी है। यदि आप पब्लिक सेक्टर में हैं या सोशल मीडिया क्रिएटर हैं या डिजिटल क्रिएटर हैं या सरकारी नौकरी में हैं, नेता अभिनेता हैं, तो ये जो शनि की 12वीं दृष्टि है आपके स्थान में परिवर्तन लेके आ रही है, आपको फेमस करके करेगी और आपको कोई पदवी दिलाएगी। खासकर जो भी पब्लिक सेक्टर से जुड़े हुए लोग हैं उनके लिए फ़ायदा है। नॉर्मल पीपल के लिए देखा जाए तो मकान का रेनोवेशन कराया गया शनि की ये जो दृष्टि है। साथ ही साथ शनि की जो सातवीं दृष्टि है आपके चतुर्थ भाव में बैठी है। जो ये सातवीं दृष्टि है ये बहुत अच्छी नहीं है माता पिता के स्वास्थ्य के लिए, यानी 140 दिन माता पिता को हेल्थ के इशू रह सकते हैं, बीपी के, हार्ट के और शरीर के इशू रह सकते हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। तो माता पिता की सेवा कीजिएगा, माता पिता का अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। अब शनि की जो दसम दृष्टि है वो आपके सप्तम भाव में बैठ रही है, तो सप्तम भाव पार्टनर का होता है, लव पार्टनर, मैरिज पार्टनर। अगर वो वर्किंग है तो पार्टनर का पद प्रमोशन के योग बनेंगे। साथ ही साथ क्योंकि सप्तम भाव में जो शनि की दृष्टि है वो कुछ अच्छी भी है कुछ खराब भी है, यानी करियर के लिए तो बहुत अच्छी है आपके पार्टनर के लिए। अगर वो बिजनेस करता है तो बिजनेस फ्लरिश हो जाएगा, यदि वो नौकरी करता है तो पद प्रमोशन, धन में इंक्रीमेंट सुनने को आपको देखने को मिलेगा 4 नवंबर तक। लेकिन स्वास्थ्य में देखा जाए तो उनको इन्फेक्शन की समस्या हो सकती है या यूट्रस में से यूट्रस से संबंधित कोई कोई समस्या हो सकती है, ऐसा योग नजर आ रहा है। यानी गुप्त स्थान में कोई प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि वृश्चिक राशि में जो होती है वो गुप्त स्थान की होती है, तो वहां पर शनि की दृष्टि है। तो कुल मिला के देखा जाए शनि आपके लिए लाभकारी है, वृषभ राशि वाले जो सोशल मीडिया यूट्यूब क्रिएटर है उनके लिए लाभकारी है। साथ ही साथ देखा जाए जो नौकरी में है उनके लिए लाभकारी है, लेकिन आपके पार्टनर के लिए करियर के लिए लाभकारी है, लेकिन हेल्थ के लिए लाभकारी नहीं है, और माता पिता के लिए शरीर के लिए लाभकारी नहीं है। तो कुल मिला के देखा जाए तो पारिवारिक पक्ष के लिए बहुत अच्छा शनि वक्री का फल नजर नहीं आ रहा, लेकिन आपके करियर के लिए, काम के लिए, या पब्लिक सेक्टर में यूट्यूब क्रिएटर हैं या फेसबुक क्रिएटर हैं, डिजिटल का काम करते हैं, उनके लिए एकदम से काम उनका उछाल मार जाएगा, उनका चैनल ज़बरदस्त हो जाएगा। तो कुल मिला के ये जो शनि का वक्री का प्रभाव है वृषभ राशि के लिए लाभकारी है। और ज़्यादा डिटेल में जानना है, बिल्कुल संचित में जानना है, बिल्कुल 95 एक्यूरेसी के साथ जानना है, तो seven two one zero one two four two eight nine मेरा व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, इसमें आप व्हाट्सएप कीजिएगा, नाम, date of birth, time of birth और प्लेस ऑफ बर्थ आप व्हाट्सएप करने के बाद मुझसे टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बुक कर लीजिएगा और डिटेल में हम बात करेंगे। मिथुन राशि की ही कुंडली है और आप देखेंगे कि 11 जहां लिखा है वह शनि वक्री होके बैठे हैं, यानी शास्त्र के अंदर लिखा है नवमे शनि वक्रा विदेश पिता सुखदायका, यानी कि नवम भाव पिता का भी होता है, नवम भाव पिता विदेश जाने का भी होता है। तो कहीं ना कहीं आपकी राशि से जब भी नवम में शनि वक्री होंगे तो त्रिकोण भाव के अंदर शनि वक्री होंगे, यानी क्रूर ग्रह जितना ज़्यादा वक्री होगा उतना ज़्यादा शुभ फल देगा। ऐसे में पिता को पद धन का लाभ या कोई ना कोई लाभ आपको 140 दिन यानी 4 नवंबर तक दिखाई देगा। साथ ही साथ आपके विदेश जाने के योग, विदेश संबंधी काम के रास्ते खुल जाएंगे। विदेश संबंधी एप्लीकेशन या इंटरव्यू में आपको सफलता मिलेगी, या स्टूडेंट लोग जो विदेश जाना चाहते हैं तो उनको भी सफलता मिलेगी। और साथ ही साथ विद्यार्थियों के लिए अच्छे अंक के अवसर प्राप्त होंगे। अगर आपने कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दिए हैं, उसका रिजल्ट आने वाला है, तो कुल मिला के आपको अच्छे अंक दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर शनि जो वक्री हो गए हैं वो आपके लिए ज़बरदस्त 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 रिजल्ट लेके आएंगे। और मित्रों, शनि की जो है ना तीन दृष्टियां भी होती हैं। पहली दृष्टि जो आपके लाभ भाव में पड़ रही है, लाभ भाव मतलब जो एक नंबर लिखा है वहां पर शनि की पहली दृष्टि पड़ रही है, तो लाभ भाव पे शनि की दृष्टि होने से आपको 140 दिन तक 4 नवंबर तक वाहन का लाभ होगा, या पद का लाभ होगा, या करियर में लाभ होगा, रुका हुआ धन लाभ होगा, कोई ना कोई धन लाभ आपको अवश्य होगा अपने काम के अकॉर्डिंग। स्टूडेंट है तो विद्या का लाभ होगा, ठीक है ना। कोई बहुत बहुत ज़्यादा ज़्यादा बुजुर्ग है तो उनको किसी पेंशन, किसी फंड का लाभ हो जाएगा। कोई लेडीज है तो उनको कोई गिफ्ट का लाभ होगा। तो इसी प्रकार से कुछ ना कुछ हर आयु, हर वर्ग वालों को लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है। शनि की सातवीं दृष्टि आप देखेंगे सिंह राशि पे पड़ रही है, तो सिंह राशि पे जो सातवीं दृष्टि पड़ रही है वो मिथुन राशि का तृतीय भाव है। तो कहीं ना कहीं आपके सम्मान में वृद्धि होगी, आपके रिलेशन अच्छे हो जाएंगे, पारिवारिक रिलेशन, संतान से रिलेशन अच्छे हो जाएंगे, भाई बहनों से रिलेशन आपके अच्छे हो जाएंगे, मित्रों से आपके रिलेशन अच्छे हो जाएंगे। किसी ना किसी प्रोजेक्ट में आप बिजी रहेंगे, इन्वॉल्व रहेंगे और सरकारी योजना का आपको लाभ प्राप्त होगा। अगर सरकारी कोई योजना आपके वहाँ चल रही है या ठेकेदारी का काम करते हैं तो आपको कोई ना कोई फ़ायदा होगा। कृषि का काम करते हैं तो आपको कोई ना कोई फ़ायदा नज़र आ रहा है। तो कुल मिला के सातवीं दृष्टि भी अच्छी है। शनि की दसवीं दृष्टि आपके वृश्चिक राशि पे बैठी है, यानी आपके छठे भाव में बैठी है। तो ये कुछ अच्छा भी है मित्रों और कुछ खराब भी है। यानी 140 दिन 4 नवंबर तक देखा जाए तो पुराने जो आपके कोर्ट केसेस है या सरकारी कार्य पेंडिंग है वो बनते हुए नजर आ रहे हैं। कोर्ट केस भी, भी में भी आपका फैसला हो जाएगा, ऐसा योग नजर आ रहा है। लेकिन हेल्थ के इशू आपको रहेंगे, इन्फेक्शन की समस्या रहेगी, शरीर पीड़ा की प्रॉब्लम रहेगी, कुछ लोगों को बीपी की प्रॉब्लम, कुछ लोगों को हार्ट की प्रॉब्लम तो आने वाली है, ऐसा योग नज़र आ रहा है। यानी स्वास्थ्य की परेशानी रहेगी, इसलिए जिम, एक्सरसाइज, योगा आपको जो कहें वो करने की ज़रूरत है, क्योंकि शारीरिक रूप से 4 नवंबर तक शनि का ये जो दृष्टि है बहुत लाभकारी नहीं है। राशि से आप देखेंगे तो आपकी राशि से अष्टम भाव पर बैठे हैं जी, अष्टम भाव पे। वैसे तो इसको हानि का भाव कहा जाता है, लेकिन बहुत बार ऐसा देखा गया है कि अष्टम भाव पे क्रूर ग्रह जब वक्री होता है तो ऋषियों ने बहुत सारी ऐसी किताबें हैं ज्योतिष की, जैसे जातक परिजात है, पराशर होरा शास्त्र, जिसमें लिखा है कि अष्टम भाव में शनि जब वक्री होते हैं तो अच्छा फल देते हैं। चलिए पहले सूत्र क्या कहता है इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सूत्र बोलता है अष्टमे शनि वक्रा धन धान्य राज सुखदायका, यानी कि अष्टम में जब भी शनि वक्री होता है, जैसा कि हो रहा है, तो धन धान्य भी बढ़ जाता है और सरकारी राज सुख भी बढ़ जाता है, यानी सरकारी संबंधी जो सरकारी महकमे में उनकी पद प्रमोशन होगी, नेता अभिनेताओं का कुछ ना कुछ सुख बढ़ जाएगा। वैसे तो 17 जनवरी से मित्रों शनि जो है कुंभ राशि में आपके अष्टम भाव में बैठे हैं। देखिएगा ये अष्टम भाव में शनि बैठे हैं, आपके ऊपर ढैया लगी है। ढैया का 80% रिजल्ट कर्क राशि के लिए खराब ही है मित्रों, और ये खराब ही रहेगा, यानी कि धन से संबंधित कर्क राशि वालों को समस्या आ गई है जनवरी से। साथ ही साथ व्यापार चल नहीं रहा है, नौकरी में समस्या है, नौकरी लग नहीं रही है। अधिकतर से मैं seven two one zero one two four two eight nine पे मैं कर्क राशि वाले जितने भी जातक और जातिकाओं से बात करता हूँ, उनकी घिसी घिसा पिटा के यही सबकी समस्या चल रही है। तो ऐसे में शनि का वक्री होना कितना लाभकारी है? बहुत लाभकारी है, लेकिन ये लिमिटेड टाइम यानी 140 दिन तक रहेगा। यानी 140 दिन तक कर्क राशि में आपको, कर्क राशि वालों को लाभ होगा। अब लाभ क्या-क्या होने वाले हैं? एक तो नौकरी में जो उलझन चल रही थी, कुछ लोगों को नौकरी नहीं मिल रही थी, कुछ लोगों को नौकरी में प्रमोशन नहीं मिल पा रहा था, कुछ लोग नौकरी में पावर में नहीं थे, तो उनके लिए नौकरी में कुछ ना कुछ हल निकलेगा, नौकरी में कोई ना कोई खुशखबरी मिलेगी, बड़ा पद का आपको ऑफर मिल सकता है या पद लाभ हो सकता है। व्यापारी लोगों के लिए बात करें, जो कर्क राशि वाले, उनका काम ही नहीं चल रहा था, तो व्यापार में तेजी होगी। कर्जा जो आपके ऊपर बढ़ गया है कर्क राशि वालों के पास, तो ऐसा काम मिलेगा कि थोड़ा कर्जा आपका कम हो जाएगा। साथ ही साथ देखा जाए जो शनि का यहाँ पर अष्टम में बैठे हैं शनि, लेकिन सप्तम के भी स्वामी हैं, तो सप्तम और अष्टम के स्वामी होने से आपके अपने पार्टनर को भी, चाहे लव पार्टनर और मैरिड पार्टनर, उनको भी पद धन का लाभ होगा, या उनके भी सरकारी नौकरी के या सरकारी चीज़ के योग बनते हैं। यानी आपके पार्टनर को अगर वो वर्किंग पार्टनर है तो उनको धन लाभ होगा, और हाउस वाइफ हैं तो उनको कहीं ना कहीं से कोई धन का की प्राप्ति हो सकती है। एक सौ, एक सौ चालीस दिन।
अब शनि की जो तीसरी दृष्टि है मित्रों, आप देखेंगे आपके दसम स्थान पर बैठी है। तो दसम स्थान पे जो शनि की तीसरी दृष्टि है जो आपके दसम स्थान पे बैठी है, तो यहाँ पर देखा जाए तो ये कर्म क्षेत्र होता है कर्क राशि वालों का, यानी चाहे आप नौकरी करते हो, चाहे व्यापार करते हो, चाहे स्टूडेंट ही हो, आप पढ़ाई लिखाई करते हो, आप सबका ये कर्क राशि वाले, कर्क लगन वालों का कर्म छेद है। यहाँ पर शनि की ये शुभ दृष्टि होने से काम संबंधी समस्याओं से आपको लाभ मिलेगा। जो भी आप आप काम कर रहे हैं, जिसके लिए भी आप प्रयास कर रहे हैं, उसमें आपको सफलता मिलेगी। शनि की सातवीं जो दृष्टि है आपके धन भाव पे जाके आ रही है, यानी अचानक धन लाभ प्राप्त होगा या फंसा हुआ मार्केट में रुका हुआ धन कर्क राशि को मिल जाएगा। साथ ही साथ जो ये अष्टम भाव में शनि है तो ये पैतृक जमीन, पैतृक प्रॉपर्टी को, दादा परदादाओं की एंसेस्टर प्रॉपर्टी को दर्शाता है। तो यहाँ से पैतृक जमीन का कोई ना कोई जो मामला है वो सॉर्ट आउट होगा, भाई बहनों से जो पैतृक विवाद चल रहा वो सॉर्ट आउट होगा, या फिर आपकी रेंटल इनकम बढ़ जाएगी, याद रखिएगा, और आपके एक्स्ट्रा इनकम के योग बन जाएंगे। कोई व्यक्ति आएगा जो कि आपको अच्छी खासी बड़ी डील से लाभ करवाएगा या एक्स्ट्रा इनकम के योग बनते हैं। तो कुल मिला के अष्टम भाव से जो ये दृष्टि आ रही है ये लाभकारी है। इसी प्रकार से शनि की दसवीं दृष्टि पंचम भाव में पड़ रही है। आप देखिएगा पंचम भाव में जहाँ पाँच लिखा है वहाँ पर पड़ रही है। तो देखा जाए तो वो स्टूडेंट विद्यार्थियों के लिए बड़ी लाभकारी है। विद्यार्थियों को जहाँ भी एडमिशन लेना चाहते हैं भागा दौड़ी ज़रूर होगी, लेकिन आपको सफलता मिलेगी। विदेश में एडमिशन लेना चाहते हैं भागा दौड़ी होगी, लेकिन सफलता मिलेगी। इसी प्रकार से कर्क राशि वालों की संतान के करियर में भी शुभ सूचना प्राप्त होगी। तो कुल मिला के देखा जाए 140 दिन एटलीस्ट टेम्परेरी फेज में शनि यहाँ पर अच्छा करने वाले हैं। ये सिंह लगन की या सिंह राशि की ये कुंडली आ रही है। राशि के तौर से देखेंगे तो ज़्यादा एक्यूरेट लगेगा। तो ये आपकी सिंह राशि वालों की कुंडली है। इसमें पाराशर नियम बोलता है सप्तमे स्थाने शनि वक्रा धन धान्य दाम्पत्य सुखदायका, यानी कि शनि जो वक्री हो रहे हैं आपके सप्तम स्थान में वक्री हो रहे हैं, और सप्तम स्थान में जब भी शनि वक्री होते हैं तो पावरफुल हो जाते हैं। क्रूर ग्रह केंद्र में अगर वक्री होगा तो अच्छा फल देगा, दाम धन धान्य से आपका घर भर जाएगा, आपका व्यापार बढ़ जाएगा, साथ ही साथ दाम्पत्य सुख में भी वृद्धि होगी। तो कुल मिला के यहाँ पर शनि की स्थिति बहुत अच्छी है। सप्तम भाव में जो शनि है वो देखा जाए तो अच्छा है। शनि वक्री होने से देखा जाए तो 140 दिन आपको खूब काम मिलने वाला है। एक्स्ट्रा इनकम के आपके योग बनते हैं, यानी कि कोई व्यक्ति आएगा, कोई आपको एक्स्ट्रा इनकम या एक्स्ट्रा लाभ करवा सकता है, कोई एक्स्ट्रा डील आपकी हो सकती है, रुका हुआ धन आपको प्राप्त हो सकता है। करियर के लिए ये जो सप्तम शनि है ये बड़ा पॉजिटिव है, यानी करियर में जो समस्या चल रही थी उसका समाधान निकलता है और पॉजिटिव समाधान निकलता है। दाम्पत्य सुख के लिए भी ये सप्तम में शनि वक्री बहुत ही अच्छा है, यानी आपके जो पार्टनर हैं अगर वो वर्किंग है तो उनको धन लाभ या पद लाभ के योग नजर आते हैं। साथ ही साथ अगर वर्किंग नहीं है तो, तो भी देखा जाए तो 17 जून से 4 नवंबर तक उनके प्रॉपर्टी या वाहन के योग नजर आते हैं, यानी कि उनके लिए उनके नाम से या उनके लिए भूमि खरीदी जाएगी या वाहन खरीदा जाएगा, ऐसा योग नजर आ रहा है। ये शनि का कॉम्बिनेशन बना रहा है। शनि की जो तीसरी दृष्टि है मित्रों देखेंगे तो नवम भाव में पड़ रही है, आपके नवम भाव में पड़ रही है, तो नवम भाव पिता का होता है, तो पिता को पद धन लाभ में वृद्धि न कराएगा शनि। साथ ही साथ नवम भाव विद्यार्थियों की विद्या का भी होता है, तो विद्यार्थियों के लिए लाभकारी है, यानी कि आप अगर कॉम्पिटेटिव एग्जाम देंगे स्टूडेंट तो उनको सफलता मिलेगी। इंस्टीट्यूट में आपके मनचाहे एडमिशन हो सकता है, तो इंस्टीट्यूट में थोड़ा लेकिन दूर जाना पड़ सकता है, ऐसा योग सिंह राशि वाले स्टूडेंट का बन रहा है। विदेश संबंधी जो स्टूडेंट है या विदेश संबंधी यात्रा के भी आपके योग बन रहे हैं, यानी कि अगर आपने विदेश में स्टूडेंट ने अप्लाई किया तो आपको तुरंत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आप विदेश के लिए रवाना भी हो जाएंगे। या फिर सिंह राशि वाले विदेश जाना चाहते हैं या विदेश संबंधी कोई काम रुका हुआ है तो वो 17 जून से और 4 नवंबर के बीच में बन जाता है। इनफैक्ट आपकी विदेश की यात्रा भी लिखी है। कोई नया काम सिंह राशि वाले पार्टनरशिप में या वैसे ही एक्स्ट्रा काम करने वाले हैं तो शनि की ये जो तीसरी दृष्टि है बड़ी लाभकारी है। शनि की जो सातवीं दृष्टि आप ही की राशि पे आ रही है, यानी कि देखा जाए तो आपको बहुत पावरफुल बनाने वाली है। किसी संस्था से आपको कोई अवार्ड या सम्मान आपके काम के लिए मिल सकता है या सरकारी योजना का आपको कोई फायदा मिल सकता है। यदि आप ठेकेदार हैं या कोई गवर्नमेंट से जुड़े हुए आप कोई काम करते हैं तो आपको सरकारी योजना का लाभ मिल सकता है। अगर आप कृषि किसान भी है तो आपको कोई ना कोई सरकारी योजना का लाभ मिलेगा, मतलब जनरल लोगों को भी इसका लाभ मिल सकता है, लेकिन उनकी सिंह राशि होनी चाहिए। इसी प्रकार से शनि की दसम जो दृष्टि है वो देखा जाए तो वृश्चिक राशि पे यानी आपके चतुर्थ पे आ रही है, तो कहीं ना कहीं 17 जून से 4 नवंबर तक भूमि या वाहन संबंधी क्रय विक्रय के योग है, यानी कि एक चीज खरीदेंगे और एक चीज बेचेंगे, ऐसा योग आपका नजर आ रहा है, तो उसमें भी आपको लाभ ही होगा। वो इन्वेस्टमेंट शनिदेव कराने वाले हैं तो उसमें आपको जबरदस्त लाभ होगा। यानी कुल मिला के देखा जाए तो सिंह राशि के शनि वक्री होने से जबरदस्त लाभ होता हुआ नजर आ रहा है। ये आपकी कुंडली आ रही है, आपकी कुंडली से पंचम में शनि बैठे हैं और यहाँ वक्री हो रहे हैं। तो कहा जाता है त्रिकोण भाव में क्रूर ग्रह वक्री होता है और जितना क्रूर होता है उतना शुभ फल मिलता है। यानी कि शनि यहाँ वक्री होकर बहुत ज़्यादा क्रूर हो जाएंगे और तुला राशि को बहुत अच्छा शुभ फल मिलेगा। इसका सूत्र क्या बोलता है? सूत्र ये बोलता है पंचमे शनि वक्रा संतान भूमि पद धन दायका, यानी कि पंचम में जैसे ही शनि वक्री होंगे वैसे ही आपकी को संतान सुख मिलेगा या संतान से रिलेटेड अच्छा सुख मिलेगा। भूमि पद धन दायका यानी कि पद धन भी मिलेगा। अब इस बारे में डिटेल में चर्चा कर लेते हैं। आपकी राशि से पंचम में शनि है जैसा आप देख रहे हैं और 17 जून से लेकर और 4 नवंबर तक यहीं रहने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं जितने भी तुला राशि वाले हैं उनको मोटा काम प्राप्त हो सकता है या फिर कोई ऐसा काम हाथ लगेगा जिससे कि आपकी बल्ले बल्ले हो जाने वाली है। मोटा धन लाभ भी आपको होगा किसी के द्वारा, साथ ही साथ एक्स्ट्रा इनकम के भी आपके ज़बरदस्त योग बनते हैं। तो कुल मिला के काम के लिए चाहे व्यापारी हो चाहे आप नौकरी करते हो तो उसमें आपके पद धन लाभ के योग बनते हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो शनि जो ये पंचम भाव में बैठे हैं तो आपको किसी संस्था से आपके कार्य के लिए अवार्ड मिल सकता है या कोई सम्मान प्रतीक भी मिल सकता है। मतलब शनि आपको अवार्ड भी दिलाने वाले हैं, इसलिए शनि की पूजा तुला राशि वाले जरूर करें। शनि की जो तीसरी दृष्टि है वो आपके सप्तम भाव में है, यानी कि आपके दाम्पत्य जीवन में। तो जो भी कुंवारे हैं उनका वैवाहिक योग आप तुरंत अचानक ही बनेगा, अचानक झट मंगनी पट विवाह वाली स्थिति आपकी बनेगी। याद रखिएगा शनि की जो दृष्टि है 4 नवंबर तक ऐसा योग बन रहा है। साथ ही साथ जो शादीशुदा हैं, जो रिलेशनशिप में है, तो पार्टनर को पद धन का लाभ शनिदेव दे रहे हैं वक्री होके, और पार्टनर की विदेश यात्रा का भी योग बना रहे हैं, यानी कि विदेश संबंधी यात्रा या विदेश संबंधी कोई ना कोई पार्टनर का काम होगा। अब शनि की जो सप्तम दृष्टि आपके लाभ भाव पे पड़ रही है तो देखा जाए तो लाभ भाव पे हर चीज़ का लाभ देखा जाता है। तो सबसे पहले मैं स्टूडेंट के बारे में बात करूंगा, जो तुला राशि के स्टूडेंट है, तो जो भी आपने मेहनत की है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिया, उसमें लाभ होता हुआ नजर आ रहा है। साथ ही साथ ये जो लाभ भाव है, अगर आपने विदेश में इंस्टीट्यूशन में अप्लाई किया है या विदेश से संबंधित कोई रुका हुआ है काम, तो वो भी 17 जून से 4 नवंबर में आपका बनता हुआ नजर आ रहा है। करियर के लिए अगर देखा जाए तो क्योंकि लाभ भाव सब चीज़ में लाभ देगा, तो करियर के लिए देखा जाए तो तुला राशि का पद धन वृद्धि और पावर में तुला राशि वाले आ जाएंगे। एक चीज की कमी आप मिस कर रहे थे वो थी पावर की। आप शनि वक्री होते हुए चाहे अल्पकाल तक ही रहेगी, 4 नवंबर तक आप बहुत पावरफुल पद पे पहुंच जाएंगे।
साथ ही साथ शनि की जो दसम दृष्टि है वो आ, देखा जाए तो आपके धन अभाव में बैठी है, यानी कि रुका हुआ धन, मार्केट में फंसा हुआ धन, कोई धन दे नहीं रहा है, तो आपको थोड़ा सख्त कदम अपनाना पड़ेगा, जान पहचान लगानी पड़ेगी किसी व्यक्ति से, या फिर आपको उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी, धन जरूर मिल जाएगा, थोड़ा सख्त कदम उठाना पड़ेगा। जिस प्रकार राम जी ने समुद्र के सामने बड़ी विनती की थी ना, लेकिन उन्होंने माना नहीं, एक बार की, दो दिन की, तीन दिन की, उसके बाद उन्होंने बाण चला दिया। तो इसी प्रकार से 17 जून से 4 नवंबर की ऐसी स्थिति है, आपको सख्त कदम मार्केट से धन, किसी से धन लेना है तो उठाना पड़ेगा और धन तभी आपको मिल जाएगा। आप ये प्रयास जरूर कीजिएगा। कुल मिला के देखा जाए तो तुला राशि के लिए शनि वक्री की स्थिति बहुत अच्छी, बहुत लाभदायक है। चाहे आप व्यापार करते हैं, चाहे आप राजनीति में हैं, चाहे गवर्नमेंट जॉब में हैं, चाहे आप नॉर्मल प्राइवेट सेक्टर में, तो सबके लिए स्थिति कुछ ना कुछ बेहतर लेके आ रही है 4 नवंबर तक। चलिए अब बात करते हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके ऊपर साढ़े साती तो चली ही रही है, जो साढ़े साती का प्रभाव है वो जनवरी से ही है। तो जनवरी से देखा जाए आपके पैरों पे पे सा, जो साढ़े साती चल रही है वो आपको खूब संघर्ष करवा रही है। छोटे छोटे काम के लिए आपकी भागा दौड़ी हो रही है, जो काम फ़ोन पे हो जाना चाहिए उसके लिए भी आपको चल के जाना पड़ रहा है। छोटे छोटे काम एम्प्लॉय जूनियर कर नहीं पा रहा, उसके लिए भी आपको भागा दौड़ी हो रही है। यानी कि बड़े परिश्रम जिंदगी में चल रहा है, उसके बाद कुछ सफलता आपको नजर आ रही है। अब जैसे ही शनि वक्री होंगे वैसे ही आपको ज़बरदस्त धन लाभ या अचानक कोई बड़ी डील आपको मिल सकती है। एक्स्ट्रा इनकम के योग आपके बन सकते हैं, यानी कि 140 दिन ऐसी स्थिति बनेगी। ऐसा कोई ऑफर देता है तो मना ना करे, आपके लिए लाभकारी है। साथ ही साथ शनि द्वितीय स्थान में बैठा है। द्वितीय स्थान में जो शनि होता है वो स्वा दांत संबंधी समस्या भी देता है। और साथ ही साथ शनि के बारे में शास्त्रों में लिखा है कि द्वितीय भावे शनि वक्रा धन धान्य पददायका, यानी कि द्वितीय भाव में शनि जब भी वक्री होते हैं तो धन धान्य में वृद्धि कर देते हैं और नौकरी वालों को पद देते हैं, श्रेष्ठ नौकरी दे देते हैं। तो कुल मिला के 140 दिन आपको श्रेष्ठ नौकरी मिल सकती है। आपको अप्लाई करने की, प्रयास करने की आपको जरूरत है, क्योंकि कोई भी चीज़ आपकी साढ़े साती या ढैया में अचानक नहीं मिलती है, आपको प्रयास तो करना ही पड़ता है, ढैया और साढ़े साती वालों को तो एटलीस्ट। अब बात कर लेते हैं कि शनि की जो तीसरी दृष्टि है वो आपके चतुर्थ भाव, जहां पर आप देखेंगे एक नंबर लिखा है वहां पर पड़ी हुई है। तो देखा जाए तो मैं यही कहूँगा कि अगर वाहन के आपके योग बनते हैं, लेकिन काला वाहन ना खरीदे, नहीं तो आपको बड़ा नुकसान होगा। किसी भी रंग का आप वाहन खरीद लीजिएगा, काला वाहन आपके लिए अशुभकारी रह सकता है, बाकी आपकी मर्जी है।
और चतुर्थ भाव जो है भूमि का भी होता है, तो भूमि संबंधी अटका हुआ रुका हुआ काम, कोई बिल्डर आपको मकान नहीं दे रहा है, पोजीशन नहीं दे रहा है, वो काम भी आपका हो सकता है कि नवंबर तक हो जाए। साथ ही साथ परिवार में किसी सदस्य का कोई मांगलिक काम जैसे शादी विवाह, करियर और या शिक्षा का आ, काम भी हो रहा है, तो कुल मिला के देखा जाए तो ये दृष्टि बहुत अच्छी है। साथ ही साथ शनि की जो सातवीं दृष्टि पाँच जहां खाना लिखा है आपके अष्टम भाव पे बैठी है, यानी कि पाँच नंबर जहां लिखा है वो याद रखिएगा, वो अष्टम भाव है आपका, तो वहां पर बैठी है। तो कहीं ना कहीं अचानक पद लाभ आपका होगा। साथ ही साथ नौकरी और करियर में आपकी पावर बढ़ जाएगी। और पार्टनर का ये द्वितीय भाव होता है, तो पार्टनर के लिए ये जो दृष्टि है लाभकारी नहीं है, यानी 140 दिन हो सकता है पार्टनर को धनहानि हो या धन का खर्चा उनका अधिक बढ़ जाए या उनको शारीरिक कष्ट ज़्यादा बढ़ जाए, ऐसा योग नज़र आ रहा है। यानी कि पार्टनर के लिए ये जो पांचवें में जो दृष्टि है वो लाभकारी नहीं है। इसी प्रकार से देखा जाए शनि की जो दसवीं दृष्टि है वो आपके लाभ भाव पे जहाँ पर आठ नंबर लिखा है वहाँ पर है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आप जो इन्वेस्टमेंट आपने पिछली कर रखी है एफडी में, म्यूचुअल फंड में, एसआईपी में, बॉन्ड में, जो भी इन्वेस्टमेंट कर रही है उसका अब आपको अच्छा रिटर्न मिलेगा। 140 दिन कोई मोटा काम, मोटी डील आपको मिल सकती है, एक्स्ट्रा इनकम मिल सकती है, जिससे आपको ज़बरदस्त लाभ होगा। ये टेम्परेरी 140 दिन का ही फेज रहेगा मित्रों। आपकी कुंडली के अनुसार लगन भाव में, इसको पराशर में त्रिकोण भाव कहा जाता है, आपकी राशि में ही शनि बैठे हैं, तो कहा जाता है कि लग्ने शनि वक्रा धन धान्य प्रसिद्धि दायका, यानी कि शनि यहाँ तो उल्टा आपको अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं, यानी 17 जून से 4 नवंबर तक कुंभ राशि को धन धान्य प्रसिद्धि नेम एंड फेम मिलेगा। चलिए कैसे मिलेगा ये चर्चा कर लेते हैं। यानी कि 140 दिन तक कुंभ राशि को खूब धन मिलने वाला है। धन संबंधी रुके हुए काम, किसी से धन लेना है, धन संबंधी चीज़ें आपकी नहीं हो पा रही हैं तो वो होती हुई आपको नजर आएगी। साथ ही साथ विदेश यात्रा के भी आपके योग बन जाते हैं, यानी कि विदेश आप जाने वाले हैं, चाहे आप नेपाल चले जाएं, चाहे आप इंडोनेशिया चले जाएं, चाहे यूएस कनाडा कहीं भी चले जाएं, विदेश यात्रा के आपके योग बन रहे हैं। साथ ही साथ देखा जाए कुछ लोगों के विदेश यात्रा के योग नहीं बनेंगे तो कुछ लोगों के लंबी दूरी की यात्रा के योग बनेंगे, कुछ लोगों के विदेश के और कुछ लोगों के लंबी दूरी के। साथ ही साथ देखा जाए तो शनि ऑफिस में आपकी पावर बढ़ाने वाला, जो ये शनि जो आपके लगन में बैठा है ना, तो ये आपकी पावर बढ़ा देगा। सीनियर आपकी तारीफ करेंगे, सीनियर आपके अनुसार चलेंगे, बड़े-बड़े बॉस आपकी अब आप कम कम समय के लिए चाहे 17 जून से 4 नवंबर तक आपकी बात मानेंगे, यानी कि आप जो राय देंगे वो ऑफिस के लिए, कार्य के लिए बड़ी लाभान्वित साबित होगी। साथ ही साथ देखा जाए किसी जीव से आपका लगाव भी होगा, यानी कि गाय से, कुत्ते से आपका लगाव बढ़ जाएगा, किसी जीव से उसका पालन पोषण, भरण पोषण भी आप करेंगे। साथ ही साथ यदि ये जो शनि है ना, जो लगन में बैठा है, यदि आप राजनीतिक क्षेत्र से हैं या यूट्यूब क्रिएटर हैं, फेसबुक क्रिएटर हैं, सोशल मीडिया में अपना चैनल बनाते हैं, ब्लॉगिंग करते हैं, या आपका कोई सार्वजनिक काम है, ठेकेदारी करते हैं, तो आपको कोई ना कोई पद मिल जाएगा, आपका फेम बढ़ जाएगा, आपके यूट्यूब चैनल एकदम से चलने लगेगा, आपका काम एकदम से चलने लगेगा और आपको प्रसिद्धि मिल जाएगी। ये जो शनि है इस कारण से छोड़ अल्प समय के लिए मिलेगी, ये मैं पहले ही बता रहा हूँ। 17 जून से 4 नवंबर यानी मोटा मोटा नवंबर तक आपको मिलेगी। शनि की जो तीन दृष्टियां होती है मित्रों, तो शनि की जो पहली दृष्टि है, तीसरी दृष्टि देखा जाए तो आपके तृतीय भाव में बैठी है। तृतीय भाव में बैठने से क्या होगा, यानी कि आपके विदेश संबंधी काम सफल होते हैं। यदि आप विदेश जाना चाहते हैं, विदेश में आपने अप्लाई किया है, स्टूडेंट कुंभ राशि के स्टूडेंट ने विदेश में अप्लाई किया है नौकरी के लिए, पढ़ने के लिए, तो वो काम होता हुआ नजर आ रहा है, पहली चीज़ ये। या फिर विदेश संबंधी कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट किसी का काम है, उन्होंने अप्लाई किया तो उनको भी कुछ काम मिलेगा, यानी कि विदेश संबंधी ऑफर या काम मिलने के अच्छे योग बनते हैं। साथ ही साथ शनि की जो सप्तम दृष्टि है वो आपके दाम्पत्य भाव पे है। तो पहला तो जो कुंवारे हैं कुंभ राशि वाले, उनका चट मंगनी पट विवाह होगा, यानी कि 17 जून से और नवंबर तक अचानक विवाह के योग बन जाएंगे। आप हाँ ना हाँ ना हाँ ना करते रह जाएंगे और आपकी शादी भी हो जाएगी। साथ ही साथ यदि आप शादीशुदा हैं या रिलेशन में हैं, तो पार्टनर को भी पद धन लाभ होगा। यदि पार्टनर वर्किंग है तो कहीं ना कहीं उनको पद धन लाभ होगा, और पार्टनर वर्किंग नहीं भी है तो पार्टनर के नाम से भूमि वाहन खरीदा जाएगा या उनके लिए खरीदा जाएगा। तो कुल मिला के दाम्पत्य भाव भी अच्छा है। साथ ही साथ शनि की जो दसम दृष्टि है वो आपके दसम भाव यानी कर्म क्षेत्र, प्रोफेशन क्षेत्र पे है, तो करियर के लिए तो ये ज़बरदस्त रहेगा। करियर की जो उलझन चल रही है, मुझे स्विच करना चाहिए, मुझे यहीं रहना चाहिए, तो वो ऑटोमेटिकली ही शनिदेव जो अच्छा होगा वो करेंगे आपके लिए। याद रखिएगा, पद प्रमोशन, स्थान परिवर्तन के 90% आपके योग बनते हैं, चाहे आप गवर्नमेंट जॉब में हैं चाहे प्राइवेट सेक्टर में हैं, आपके स्थान परिवर्तन के योग तो बन रहे हैं, या काम में कोई ना कोई बड़ा परिवर्तन आने वाला आपके लिए पॉजिटिव है। यानी कि देखा जाए तो कुंभ राशि के लिए जिनके ऊपर शनि की साढ़े साती चल रही है, उनके लिए जो शनि वक्री होना बहुत ही शुभकारी है। ये पहले हम सूत्र के बारे में बात कर लेते हैं। ऐसे तो बहुत सारी वीडियो आपको मिल जाएंगी यूट्यूब पे जो शनि वक्री में करोड़पति अरबपति आपको बनाएगी। शास्त्र क्या कहता है इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। शास्त्र में एक श्लोक लिखा है, व्याये वक्री शनि अकस्मात धनदायका, यानी कि व्यय भाव के अंदर जब भी शनि वक्री होगा, क्रूर हो जाएगा और तो वो अचानक ही आपके बिगड़े हुए काम बना देगा। अचानक ही धन लाभ, पद लाभ, अचानक ही घटना होगी, यानी कि आपने सोचा ही नहीं होगा लेकिन वो होगा, वो लेकिन वो पॉजिटिव होगा। वैसे शनि का देखा जाए तो कहीं ना कहीं देखा जाए जो आपके ऊपर शनि की ढैया चल रही है, थोड़ा बहुत मैं उसका बताता हूँ। जनवरी से आपके ऊपर चल रही है, जनवरी से आपके ऊपर देखा जाए तो सर पे शनि चल रहे हैं जो कन्फ्यूजन क्रिएट करेंगे, आप निर्णय शक्ति आपकी कमज़ोर हो जाएगी, कोई भी निर्णय करेंगे तो आपके अंदर दुविधा क्रिएट कर देगा। साथ ही साथ आप पारिवारिक रूप से भी फंस जाएंगे, आप नौकरी में भी आपका मन नहीं लगेगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो शनि आपके सर पे है ना, हो सकता है आपको बुरी लतों के अंदर भी फंसा जाए, ऐसा भी योग बनता है। लेकिन ये जो 140 दिन ये जो वक्री हो रहे हैं, ये आपको अचानक धन लाभ देगा और करियर में कोई बड़ा परिवर्तन होगा, मैनेजमेंट में परिवर्तन हो सकता है, आपके सीनियर में परिवर्तन हो सकता है और नया जो सीनियर आएगा वो आपके लिए बड़ा सपोर्टिव रहेगा। तो ये बड़ा अच्छा परिवर्तन है। खासकर देखा जाए जो जो व्यापार करते हैं तो उनको भी कार्यों में सफलता, बड़ी डील मिल सकती है। साथ ही साथ जो भी मीन राशि वाले उनके या तो विदेश यात्रा का योग बनता है या लंबी दूरी की यात्रा का योग बनता है। कुछ मीन राशि वाले नौकरी छोड़ के नया काम करने वाले हैं और जो काम कर रहे हैं वो नया ही शाखा खोलने वाले हैं। तो कुल मिला के 140 दिन आपको पार्टनरशिप के भी, अच्छी डील के भी आपको ऑफर मिलेंगे, आप कर सकते हैं उसको। अब जो शनि की जो तीसरी दृष्टि है, एक नंबर जहां लिखा है वहां पर आपकी लगी हुई है, यानी धन भाव में आपकी लगी है। तो कहीं देखा जाए तो ये शुभ दृष्टि है, कहीं ना कहीं मीन राशि को रुका हुआ धन आपको मिल जाएगा। जो धन आपसे किसी ने उधार दिया है, दे नहीं रहा है, तो आपको थोड़ा सख्ती से उसके पीछे लगना पड़ेगा, वो व्यक्ति आपको धन जरूर दे देगा, ये याद रखिएगा। थोड़ा उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी, बात तो आप समझ गए होंगे, उसके घर जाना पड़ेगा, हल्ला काटना पड़ेगा, लेकिन पैसा आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ देखा जाए तो सातवीं जो शनि की दृष्टि है वो आपके छठे भाव, जहाँ सिंह राशि आ रही है वहाँ पर आपकी दृष्टि है। तो पहली चीज़, जो आपका कोर्ट केस कोई चल रहा है, सरकारी कोई काम पेंडिंग है, तो उसका पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिल सकता है। सरकारी योजना का कोई ना कोई फ़ायदा मीन राशि वालों को मिल सकता है और शत्रु भी आपसे अब परास्त होंगे, शत्रु भी दबे दबे रहेंगे 140 दिन, ये टेम्परेरी फेस है, याद रखिएगा। साथ ही साथ शनि की जो दसम दृष्टि है आपके नवम स्थान पे है, यानी कि जहां वृश्चिक राशि आ रही है वहां पर ये जो दसम दृष्टि है ये लाभकारी नहीं है, खासकर आपके माता पिता के लिए। माता पिता को शारीरिक कष्ट हो सकता है, यानी माता पिता की हेल्थ के लिए ये दृष्टि अच्छी नहीं है 140 दिन की। तो कुल मिला के देखा जाए तो शनि वक्री से आपके काम करियर के लिए स्थिति बहुत अच्छी है। और ज़्यादा डिटेल में अगर आपको जानना है मीन राशि वालों तो आपको 95% एक्यूरेसी के साथ जानना है तो seven two one zero one two four two eight nine ये ये जो नंबर आ रहा है इस पे आप अपना date of birth, time of birth, place of birth मुझे व्हाट्सएप करके आप डिटेल में कुंडली दिखा सकते हैं। टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट आज ही बुक करें। तो मित्रों इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।